Hey everyone, most welcome to my YouTube channel Brijendra Gyan Express. दोस्तों UPTET EXAM के लिए मैं आपको क्रैश कोर्स करा रहा हूं और ये हमारा लेक्चर सिक्स है। इसमें हिंदी में मैं आपको रस पढ़ाऊंगा, सम्पूर्ण रस। बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है, रस टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इससे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बिना किसी डिले के इस वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि ये भी थोड़ा सा टाइम टेकिंग वीडियो है, लेकिन फिर भी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में आपको रस से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन विद एग्जाम्पल मिल सके, ताकि आपको रस के टॉपिक में फिर कोई दिक्कत ना आए। चलिए स्टार्ट करते हैं रस। दोस्तों इसमें कुछ इसके हिस्ट्री की बातें, कुछ इतिहास की बातें जो पूछ ली जाती हैं, मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। काव्य श्रवण एवं नाट्य दर्शन, यानी कविता को सुनने और नाटक को देखने से जो आनंद मिलता है, जो खुशी मिलती है, जो आ, एक अनुभव होता है, उसे रस कहते हैं। तो ये तो पता ही होगा। रस का उल्लेख सर्वप्रथम भरत मुनि, भरत मुनि का नाम याद रखिएगा, इन्होंने अपनी पुस्तक नाट्य शास्त्र में किया था। तो ये एक क्वेश्चन बनता है। और भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या पूछी गई थी, तो भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या आठ होती है और सामान्य रूप से रसों की संख्या नौ होती है। भरत मुनि ने शांत रस का उल्लेख नहीं किया था। शांत रस को लेकर के नौ रस होते हैं, लेकिन भरत मुनि ने अपने पुस्तक नाट्यशास्त्र में शांत रस का जिक्र नहीं किया था। तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि भरत मुनि ने वो कौन सा रस था जिसे अपनी पुस्तक में स्थान नहीं दिया, तो वह है शांत रस। मुख्य रूप से रस नौ प्रकार के होते हैं, लेकिन वर्तमान की बात की जाए तो इनकी संख्या वर्तमान में ग्यारह है। तो ये चीजें याद रखिएगा जो मैंने यहाँ बताई हैं, इनसे क्वेश्चन बनते हैं। रस के अंग की बात करेंगे, रस के अंग चार होते हैं जिन्हें आप समझना, आपको समझना होगा। अस्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव। इन्हें मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, देखिए बहुत आसानी से समझ जाएंगे। स्थायी भाव ये रस का प्रधान भाव होता है, मुख्य भाव होता है जो हमेशा रहता है। अस्थायी का मतलब परमानेंट, जो शुरू से अंत तक रहे। तो ये काव्य का प्रधान भाव होता है, इसकी संख्या ग्यारह होती है। जितने रस होते हैं उतने अस्थायी भाव होते हैं, तो ग्यारह रस ग्यारह अस्थायी भाव। ये मैंने यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है, याद रखिएगा। श्रृंगार का रति होता है, रति का मतलब स्नेह प्रेम, श्रृंगार रस का रति, हास्य रस का हास, करुण रस का शोक। इंपॉर्टेंट जो मैं बता देता हूँ, ये वाला, ये वाला इंपॉर्टेंट है। और वीर रस का उत्साह, रौद्र रस का क्रोध और अद्भुत रस का विस्मय, ये कम इंपॉर्टेंट है। भयानक रस का भय, ये आठवां विभत्स रस का उत्साह, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। और शांत रस का निर्वेद, ये भी पूछा जाता है। ये खास करके तीन चार स्टार्टिंग के, ये करुण रस वाला और ये श्रृंगार रस वाला, फिर यहाँ पे विभत्स रस का युत्साह और शांत रस का विनिर्वेद, और लास्ट में वात्सल रस, वत्सलता लिखा ही हुआ, भक्त रस में भगवत विषय का अनुराग, भगवान से संबंधित प्रेम। तो ये ग्यारह रस थे, ग्यारह अस्थायी भाव मैंने यहाँ पे दिया है, इनको आप याद करिए, ठीक है। इनसे क्वेश्चन बनते हैं।
विभाव क्या है? रस को जन्म देने वाले कारकों को विभाव कहते हैं। रस को जन्म देने वाले कारक, रस को जो पैदा वो करते हैं उन्हें विभाव कहते हैं। दो प्रकार के हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। तो ये आप याद रखिए, शॉर्टकट में मैंने यहाँ दे दिया है। अनुभाव क्या है? रस को व्यक्त करने वाले शारीरिक हाव भाव को अनुभाव कहते हैं। इनकी संख्या आठ है। याद रखना कि संख्या जरूर याद रखिए, संख्या पूछा जाता है। ये कौन कौन से स्तंभ, स्तंभ मतलब एकदम चेतना शून्य हो जाना, स्टैचू हो जाना, स्वेद पसीना आना, स्वरभंग यानी तुतलाना हकलाना, विवरणता रंग बदल जाना, लाल हो जाना, गुस्से से चेहरा लाल हो गया, प्रेम से चेहरा सुर्ख हो गया, तो ये विवरणता, कंप कांपना, आंसू आंसू बहाना, रोना, प्रलय मतलब अंदर से टूट जाना। तो ये आठ प्रकार के जो है आ, क्या कहते हैं अनुभव हैं जिन्हें आपको याद रखना होगा, है ना। तो ये है। फिर संचारी भाव क्या है? ऐसे भाव जो क्षणिक होते हैं उन्हें संचारी भाव कहते हैं। इनकी संख्या तैंतीस होती है, ये कई बार पूछा गया। संचारी भाव की संख्या कितनी होती है? तैंतीस होती है। जैसे हर्ष हो गया, विषाद हो गया, आलस्य हो गया, लालच हो गया, गर्व हो गया, ईर्ष्या। तो ये क्षणिक भाव होते हैं जो पल में आते पल में चले जाते हैं। मेन याद है कि संख्या कितनी, संख्या तैंतीस है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा। अब मैं यहाँ से पूछा अस्थायी भाव की संख्या कितनी है, तो ग्यारह है अस्थायी भाव। विभाव की संख्या पूछे कितना, विभाव दो है, आलम्बन उद्दीपन। और अनुभव की संख्या कितनी, अनुभव की संख्या आठ है। और संचारी भाव की संख्या कितनी है, तैंतीस। तो ये याद रखना है आपको, ग्यारह दो आठ तैंतीस है ना, ये नंबरिंग जरूर याद रखिएगा। रस के प्रकार की बात करते हैं तो रस जानते हैं कि रस ग्यारह प्रकार के हैं जिन्हें हमें पढ़ना है। तो पहले नंबर पे श्रृंगार रस है, बहुत आसान, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही मजेदार। इसे रसों का राजा कहते हैं, रसराज। रसों का राजा किसे कहते हैं? श्रृंगार रस को कहते हैं। जैसे फलों का राजा आम होता है, वैसे जंगल का राजा शेर होता है, वैसे रस राज, रसों का राजा कौन है? श्रृंगार रस। ठीक है, इसका स्थायी भाव रति जो पहले बताया जा चुका है। रति का मतलब स्नेह, प्रेम होता है, इश्क होता है, मोहब्बत होता है, कुछ भी कह लीजिए। ये दो प्रकार का होता है, संयोग श्रृंगार रस और वियोग श्रृंगार रस। संयोग में क्या होता है? मिलन, नायक नायिका के प्रेम संबंधों एवं सौंदर्य का वर्णन होता है, उनके प्रेम संबंध, उनके मिलन का वर्णन होगा। ठीक है, एग्जाम्पल मैंने दिया, कहत नटत रीझत खीझत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत है नैनन ही सो बात। बिहारी दास जी की लाइनें हैं, आप इसको अच्छे जानते हैं कि एक नायिका है और एक नायक है जो आंखों ही आंखों में बातें कर ले रहे हैं, बाकी किसी को पता नहीं चल रहा है। यही है श्रृंगार रस। नायक कुछ कहता है आंखों से तो नायिका मना कर देती है, नटती है, और फिर नायक उसे रिझाता है, खुश करने की कोशिश करता है, तो जो नायिका खींचने लगती है, गुस्सा करने लगती है कि लोग देख लेंगे, मुझे मत मरवाओगे क्या, जो भी चलता है। फिर ऐसा करते करते दोनों के नेत्र आपस में मिल जाते हैं, दोनों के आंखें चार हो जाती हैं। जब आंखें चार हो जाती हैं तो दोनों के चेहरे खिल जाते हैं और कुछ समय के बाद उनको लाज आ जाती है, वो शर्मा जाते हैं। इसी तरह से वो पूरे भवन में यानी घर भरा हुआ है, लेकिन नैनों नैनन ही सो बात, आंखों ही आंखों पूरी बातें कर ले रहे हैं। तो ये बिहारी दास जी की जो है लाइनें हैं और ये श्रृंगार रस की बहुत ही सटीक एग्जाम्पल के रूप में किताबों में पढ़ने को मिलती हैं।
फिर एक और एग्जाम्पल मिलेगा पढ़ने को, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सौह करे भवानी हंसे दैन कहाए नट जाए। यहाँ पे जो है गोपिकाएं श्री कृष्ण रूपी नायक को परेशान कर रही हैं, श्री कृष्ण को जो है परेशान करते हुए श्रृंगार रस का जो है आनंद ले रही हैं। वियोग श्रृंगार रस में क्या होगा कि भाई नायक नायिका दूर होंगे और मजबूर होंगे, एक दूसरे की याद में तड़प रहे होंगे, विरह की स्थिति में होंगे, अलगाव की स्थिति में होंगे, वियोग श्रृंगार रस है। जैसे उद्धव मोहि ब्रज बिसरत नाही, हंसुता की सुंदर कगरी और द्रुमन की छाही। यहाँ पे उद्धव से श्री कृष्ण भगवान कह रहे हैं कि हे उद्धव, मुझे ब्रज ग्वाल बाल वहाँ की गोपिकाएं भूला नहीं जा रहा है, उनकी बहुत याद आ रही है। और हंसुता यमुना नदी की जो हंसुता यमुना नदी को कहते हैं, यमुना नदी का जो सुंदर किनारा है और वहाँ जो पेड़ों की छाया है, द्रुमन की छाया है, वो मुझसे भूला नहीं जा रहा है, तो वो उनको एक तरह से विरह वेदना हो रही है, तो वियोग श्रृंगार रस है। तो ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल आप जानते होंगे, वो आप याद कर लिए होंगे और जब आएगा तो पहचान जाएंगे। नंबर दो पे हास्य रस है। हास्य का मतलब हंसना, लाफिंग, लाफ्टर, तो इसका सही भाव हास होता है और इसमें किसी ऐसी घटना दृश्य का वर्णन होता है जिसे देखकर या सुनकर हंसी उत्पन्न हो जाए। मुन्ना, ये एग्जाम्पल दिया मैंने, मुन्ना तब मम्मी के सिर पर देख कर दो चोटी, भाग गया भय मानकर सिर पर सापिन लोटी। तो एक छोटा सा बच्चा होता है, मम्मी को देखता है तो मम्मी जो है कमरे में लेटी होती है, तो उसको लगता है कि मम्मी के सिर पे दो जो है चोटी देखा था, लेकिन वो कहता है कि सांप है, तो सिर पे सांपिन समझ बैठता है और वो उससे देख के भाग जाता है। तो यहाँ पर एक हंसी का पुट मिलेगा, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हंसना आपको आ, हंसी महसूस होगी, लाफ्टर थोड़ा सा निकलेगा इसको जब समझेंगे तो। और ये बहुत ज़्यादा किताबों में एग्जाम्पल मिलेगा। विंध्य के वासी उदासी तप बुद्धारी महाविनुनारी दुखारे, गौतम तीये तरी तुलसी सुकथा भय मुनि वृंद सुकारे। वही है शिला सब चंद्रमुखी पर से पद मंजुल कंज तिहारे, कीनी बलि रघुनायक जू करुणा करी कानन को बगुधारे। तो ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वाक्य है, बहुत इंटरेस्टिंग सा प्रकरण है। इसमें जो है विंध्याचल पर्वत के जो ऋषि मुनि हैं उनकी जो है यहाँ पे आ, उनको यहाँ पे एक हंसी का पात्र बताया गया है, क्योंकि इसमें कहा गया कि विंध्याचल पर्वत के जो लोग हैं वो काफ़ी उदास हैं, हालांकि वो तपस्या का व्रत धारण किए हुए हैं, लेकिन बिना नारी के, बिना स्त्री के बेचारे बहुत दुखी हैं, वो बहुत उदास हैं। बिना नारी दिखा वहाँ कोई नारी नहीं, इस बात को उनको बड़ा दुख है। और क्या हुआ, गौतम तिये तुरित तुलसी, तो मुनि वृंद, मुनियों के समूह को ये कथा सुनने को मिल जाती है, ये न्यूज़ मिल जाती है उड़ते उड़ते कि गौतम की तीये जो अहिल्या थी वो तो तर गई। वो कहानी उनको सुनने की मिल जाती है कि गौतम तीये तरी तुलसी। तुलसीदास जी कहते हैं कि गौतम की जो पत्नी, गौतम की जो तीये है वो यानी अहिल्या तर गई है, वो तो अब सुंदरी बन गई, पहले पत्थर थी। और इसी कथा को सुनकर के वो सुखारे सब सुखी हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं कि अब तो बहुत अच्छा हो जाएगा। क्यों अच्छा हो जाएगा? क्योंकि वही है शिला सब चंद्रमुखी, क्योंकि जितनी भी यहाँ पे शिलाएं हैं, जितने भी चट्टाने हैं, सब चंद्रमुखियां बन जाएंगी, सब सुंदरियां बन जाएंगी। परसे पद मंजुल कंज तिहारे, भगवान श्री कृष्ण के पैरों की धूल से ये जो जितनी आसपास चट्टाने हैं, वीरानियां हैं, ये सब चंद्रमुखियों के रूप में परिवर्तित हो जाएंगी। इस बात को सुन करके बहुत खुश हैं कि अब तो यहाँ परियों का मेला लगने वाला है, यहाँ तो हर तरफ सुंदरियां ही सुंदरियां दिखेंगी। इस बात को सोच करके वो बहुत खुश हैं और क्या कह रहे हैं, किनी भली रघुनायक जो, रघुनायक जी ने बहुत अच्छा किए, बहुत अच्छा किए जो करुणा करी कानन को पगुधारे, जो जंगल को पधारे हैं, दया करके हम लोगों पे श्री रामचंद्र जी जंगल आ गए हैं, उनके आने से अब यहाँ पे जो नारी की कमी है वो दूर हो जाएगी। चारों तरफ जितनी चट्टाने हैं भगवान श्री कृष्ण के पैरों की धूल से वो चट्टाने सुंदरिया बन जाएंगी। तो ये एक बहुत ही वाहयात मानसिकता को दिखाया गया है कि जब तपस्या व्रत धारण किए हैं उसके बावजूद वो नारी के लिए तड़प रहे हैं, तो काहे की तपस्या और काहे का जो है उनका व्रत, है ना। तो ये एक हंसी का प्रसंग था। करुण रस, भाई करुण रस तो बहुत ही ज़्यादा दुखद है, जहाँ पे बहुत दुखद घटना का वर्णन हो, मृत्यु का वर्णन हो, सामान्य रूप से वही होता है करुण रस, और इसका अस्थायी भाव शोक होता है। तो जो भी आपने एग्जाम्पल किताब में पढ़े होंगे उन्हीं में से एक मैं यहाँ दे रहा हूँ। मणि खोए भुजंग सी जन्नी फंसा पटक रही थी शीश, अंधी आस बनाकर मुझको किया ना है तुमने जगदीश। ये प्रकरण जो है श्रवण कुमार जी की घटना से है, जब श्रवण कुमार जी को दशरथ जी का बाण लग जाता है और वो इस दुनिया को छोड़ के चले जाते हैं, तो दशरथ जी उनकी मृत्यु का समाचार लेके जाते हैं जब उन जो है दिव्यांग दंपति के पास, तो जब उन्हें ये खबर देते हैं कि मेरी गलती से आपका पुत्र इस दुनिया में नहीं रहा, तब उस समय जब श्रवण कुमार की माँ विलाप करती हैं तो उसका वर्णन है कि ऐसा लगता है कि मणि को मणि खो करके जब एक भुजंग यानी सर्प जो है अपना पन पटकती है, तो वैसे ही उनके माता पिता विलाप कर रहे हैं। तो यही इसमें विलाप का वर्णन है। और एक एग्जाम्पल दिया मैंने, शोक विकल सब रो वही रानी रूपशील गुण तेज बखानी कराई विलाप अनेक प्रकार। तो विलाप यहाँ आ गया है, रानियां रो रही हैं, शोक कर रही हैं, तो ये करुण रस है। वीर रस वीरता का परिचायक, उत्साह का परिचायक, जहाँ पे जिसको सुन करके रोम रोम रोमांचित हो जाए, अंदर से जोश आ जाए, उत्साह आ जाए, वही होता है वीर रस। तो इसका जो अस्थायी भाव उत्साह है, है ना। तो देखिए यहाँ पे, मैं सत्य कहता हूँ सखे सुकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा मानो मुझे। तो यहाँ पर भी जो सामान्य रूप से ये घटना मुझे प्रतीत होती है कि अभिमन्यु की है, और जब चक्रव्यूह रच दिया जाता है तो अर्जुन नहीं होते हैं, तो वहाँ पे जब युधिष्ठिर से अभिमन्यु पूछते हैं कि क्या हुआ तात, क्या समस्या है, आप लोग बहुत परेशान हैं, आपके चेहरे पे बहुत उदासी है, तब वहाँ पे जब उन्हें पता चलता है तो युधिष्ठिर कहते हैं तुम अभी बच्चे हो, तुमको इन चीज़ों से मतलब नहीं, तुम जाओ। तो वो कहते हैं कि मुझे आप बच्चा मत समझिए, सुकुमार मत समझिए, मैं यमराज से भी लड़ जाऊँगा। तो यहाँ पे भी एक जोश और उत्साह का यहाँ पे पुट मिलता है, इसीलिए वीर रस है। और बाकी रणवीर चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, तो ये तो आप जानते होंगे वीर रस है। रौद्र रस का मतलब तो गुस्सा, है ना। तो जिसमें क्रोध का, का जिक्र हो, क्रोध की बातें पता चले, वही होता रौद्र रस। और उस काल मारे क्रोध के तन कांपने उनका लगा मानो हवा के झोंक से सोता हुआ सागर जगा, तो ये आपका क्रोध यानी कि रौद्र रस है। अद्भुत रस, जहाँ पे आश्चर्य की बात हो, आश्चर्यचकित हो जाएं उसको देख करके सुन करके अद्भुत रस होगा। अब यहाँ पे एग्जाम्पल जो मैंने दिया बहुत ही ज़्यादा किताबों में पढ़ने को मिलेगा और एग्जाम में पूछा भी जाता है। देख यशोदा शिशु के मुख में सकल विश्व की माया, क्षण भर को वो बनी अचेतन हिल न सकी कोमल काया। यहाँ पे कैसे अद्भुत रस है, यशोदा मैया, ये तो प्रकरण आप जानते होंगे, ये प्रसंग जानते होंगे कि जब यशोदा मैया देखते हैं कि बाल श्री कृष्ण जो है मिट्टी खा रहे हैं, तो वो कहते हैं कान्हा से, यशोदा मैया कि कान्हा तुमने मिट्टी खाई है, मुंह खोलो। तो कान्हा पहले मना करते, नहीं नहीं मम्मी मैंने मिट्टी नहीं खाई है, मैया मैंने मिट्टी नहीं खाई है। तो लेकिन जब ज़बरदस्ती यशोदा मैया उनका मुँह खुलवाती हैं तब क्या होता है कि क्या देखा उन्होंने, सकल विश्व की माया, उनके मुंह में पूरे ब्रह्मांड की जो है घटनाएं हो रही होती हैं। भगवान श्री कृष्ण के मुंह में पूरा ब्रह्मांड नजर आता है, तो उसे देख करके क्षण भर के लिए वो बनी अचेतन, चेतना शून्य हो जाते हैं, उनका शरीर स्तंभ की मुद्रा में चला जाता है, हिलना डुलना बंद हो जाता है, हिल न सकी कोमल काया, उनका जो कोमल शरीर है वो हिल नहीं सका। तो यहाँ पे आश्चर्यचकित हो गई यशोदा मैया, तो इसीलिए यहाँ पे अद्भुत रस है। भयानक रस यानी भयानक यानी डर की बात करे, जो भय पैदा करे वो भयानक रस होता है। तो बहुत आसान है। उधर गरजती सिंधु लहरियां कुटिल काल के ज्वालों से चली आ रही फेन उगलती फन फैलाए ब्यालों से। तो यहाँ पर जो है सिंधु की लहरियां, समुद्र की लहरें गरज रही हैं, कुटिल काल के समान ज्वाला के समान उठ रही हैं, ऐसा लगता है कि बहुत ही विकराल रूप धारण कर लिया है। और फेना उगलती हुई ऐसा लगता है कि एक सांप के समान फन फैलाए हुए, ब्याल माने सर्प होता है, ऐसा लगता है कि जो समुद्र की लहरें हैं सांप के समान फन फैलाए हुए चली आ रही हैं, सभी को निगल जाएंगी। तो यहाँ पे भयानक रस है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। वीभत्स का मतलब होता है बहुत ही दर्दनाक, बहुत ही खतरनाक। जुगुप्सा का मतलब होता है ऐसी भावना जिसमें हमारा मन एकदम हैंग हो जाए, हमारा मन एकदम विचलित हो जाए, वो होता है जुगुप्सा। तो इसका स्थायी भाव जुगुप्सा होता है। इसमें घृणा यानी घृणित सड़ी गड़ी बदबूदार दृश्यों का वर्णन होता है। आंखें निकाल उड़ जाते, क्षण भर उड़कर आ जाते, शवजीव खींचकर कौवे चुभला चुभला के खाते, है ना। यहाँ पे जो है कौवे जो है एक मरे हुए जानवर को नोच नोच के खा रहे हैं, और इस तरह का प्रकरण जब आता है तो वो बीभत्स रस होता है। इन चीज़ों को जब आप बहुत ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे तो आपका मन एकदम विचलित हो जाएगा, परेशान हो जाएगा। तो उसे ही कहते हैं हम बीभत्स और जुगुप्सा, है ना। शांत रस ये वैराग्य की बात करेगा, इसका अस्थायी भाव निर्वेद होता है। निर्वेद का मतलब वैराग्य, है ना। तो यहाँ पे क्या बताएंगे कि ईश्वर की जो है सत्ता की बात करेंगे, आत्मा परमात्मा की बात करेंगे, बाकी सब चीज़ को वो मोह माया बताएंगे। तो वही है निर्वेद यानी शांत रस। वैराग्य धारण कर लीजिए और सिर्फ ईश्वर की भक्ति में लीन हो जाइए, देश दुनिया को छोड़ दीजिए, यही है शांत रस।
इन्होंने कहा, रे मन तन कागद का पुतला, लागे बूंदी बिनस जाए क्षण में गर्भ करे का इतना। तो कह रहे, हे मन, ये जो तन है कागज के पुतले के समान है, अगर इसमें एक बूंद लगती है, जैसे कागज में अगर बूंद पड़ती है, कागज के पुतले में बूंद पड़ने लगे तो वो एक क्षण में नष्ट हो जाता है, गल जाता है। तो उसी तरह ये हमारा शरीर है, हमारे शरीर पे भी अगर एक बूंद लगती है, एक झटका लगता है, एक्सीडेंट या कुछ भी होता है, तो ये शरीर नष्ट हो जाता है। इसलिए गर्व करे का इतना, इसलिए इस पर घमंड करने की जरूरत नहीं है, ये शरीर नश्वर है। तो ये वैराग्य की बात बता रहे हैं और शांत रस की बात बता रहे हैं। वात्सल्य रस का मतलब होता है कि संतान के प्रति प्रेम, वत्सलता का मतलब होता है संतान के प्रति प्रेम, तो इसका स्थायी भाव वत्सलता होता है। माता पिता का संतान के प्रति जो स्नेह होता है, जो प्रेम होता है, वही है जो है वात्सल्य रस। और इसमें बालक के बाल सौंदर्य का वर्णन भी मिलेगा, तो वो होगा वात्सल्य रस। जैसे किलकत कान घुटुरवन आवत, मणि में कनक नंद को आंगन बिंब पकड़ी बेधावत। कान्हा जी किलकारी मारते हुए घुटनों के बल चले आ रहे हैं और मड़ियों से जटित नंद बाबा के सोने से युक्त आंगन में अपनी परछाई को पकड़ने के लिए दौड़ रहे हैं। तो श्री कृष्ण के बाल रूप का यहाँ पे बहुत ही मनमोहक वर्णन है, इसलिए यहाँ पे वात्सल्य रस है। और लास्ट में भक्ति रस, इसका सही भाव भगवत विषयक अनुराग होता है। भगवत विषयक अनुराग का मतलब भगवान से संबंधित प्रेम। भगवान से संबंधित प्रेम जब होगा, भगवान की भक्ति करने की बात आएगी। यहाँ पे वैराग्य की बात नहीं करेंगे, भक्ति रस में क्या होगा, सिर्फ भक्ति करने की बात करेंगे। गृहस्थ जीवन में रहते हुए, सारा काम धाम करते हुए, हर चीज़ करते हुए जब आप भगवान की भक्ति करते हैं तो वो भक्ति रस होती है। लेकिन अपना जो है घर परिवार छोड़ करके वैराग्य धारण करके जब आप भगवान में, भगवान की साधना में लीन होते हो तो वो शांत रस में हो जाएगा। दोनों में डिफरेंस सही है। तो यहाँ पे जैसे पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, और कभी राम मन की कभी श्याम मन की, तो इस तरह के जो भी आप भक्ति गीत सुनते हैं वो भक्ति रस के होते हैं। अगर उसमें वैराग्य की बात नहीं बताई जाती है तो, अगर उसमें वैराग्य की बात बताई जाएगी तो भक्ति रस नहीं होगा, वो हो जाएगा शांत रस। तो ये थे ग्यारह रस जो कि आसान है। इनके एग्जाम्पल मैंने आपको थोड़ा सा स्पीड में बताया, लेकिन चूंकि ये टॉपिक आसान है तो आप इसको एक दो बार रिवाइज कर लेंगे तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। तो बहुत ही आसान सा टॉपिक है रस, लेकिन एग्जाम में पूछा जाएगा। स्टार्टिंग की जरूर बातें याद रखिएगा कि भरत मुनि ने कितने रस बताए हैं, आठ बताए हैं। अनुभाव की संख्या कितनी है, अनुभाव की संख्या भी आठ है। संचारी भाव की संख्या कितनी है, संचारी भाव की संख्या तैंतीस है। तो इस तरह की जो भी इंपॉर्टेंट बातें मैंने इस टॉपिक में बताई हैं उनको आप रिवाइज कर लीजिए, नोट कर लीजिएगा, और ये टॉपिक भी आपका कंप्लीट है। तो लास्ट में वही हमेशा की तरह यूजुअल रिक्वेस्ट की वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों से शेयर करेंगे तो उनको भी बेनिफिट मिलेगा। चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा, हमें कुछ नहीं मिलेगा। हमें क्या मिलेगा, जब आप कमेंट करेंगे तो हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा कि मैं जो इतनी मेहनत से और इतनी एनर्जी के साथ वीडियो बना रहा हूँ वो आपको हेल्प कर रहा है और मेरी मेहनत सफल हो रही है। बस बाकी हमेशा की तरह आपको बहुत सारी शुभकामनाएं और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।